Hello everyone, welcome to GATE Adda247। So उन सभी बच्चों के लिए एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, uh, जिन बच्चों के पास GATE 2022 का स्कोर कार्ड है और या फिर GATE 2021 का स्कोर कार्ड है, ठीक है। तो आप सभी के लिए नेक्स्ट वैकेंसीज आई हुई है Hindustan Copper Limited में, HCL जिसको हम कहते हैं, ठीक है। और इसका रिक्रूटमेंट ओपन किया गया, याद रखेंगे GATE 2022 स्कोर कार्ड और GATE 2021 स्कोर कार्ड। तो चलिए इस वीडियो पे मैं आपको एवरी डिटेल, जितने भी पॉसिबल डिटेल्स हैं, आप सभी के साथ में शेयर करूंगा। सो, आप देख सकते हैं ये एक नोटिफिकेशन है जिसे जस्ट थर्टी सितंबर को ही रिलीज किया गया है, है ना। आप देख सकते हैं notifications for appointment as graduate engineer trainee. So आपके लिए यहाँ पे जीटी की पोस्ट है और यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन सी ब्रांचेस के लिए और सर इसका डेट क्या होगा। सो, इसका जो स्टार्टिंग डेट है फॉर्म फिलिंग का वो आपका टेंथ अक्टूबर से स्टार्ट होगा। तो अभी हमारे पास टाइम है, लेकिन लास्ट डेट हमारे पास थर्टी फर्स्ट अक्टूबर है, ठीक है। तो सबसे पहले आप डेट अपने दिमाग में रख लीजिए, कब से स्टार्ट होगा और कब एंड होगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, GATE 2023 के थ्रू नहीं है, उन लोगों के लिए जिनके पास ऑलरेडी GATE का स्कोर कार्ड है 22 या 21 का, ठीक है। चलिए देखते हैं अब कौन कौन सी ब्रांचेस के लिए। तो अब अगर हम बात करते हैं कौन कौन सी ब्रांचेस के लिए, तो आप यहाँ ब्रांच देख सकते हैं, माइनिंग के लिए, सर्वे के लिए, जियोलॉजी के लिए, ओके, कॉन्सेंट्रेटर आपके पास है, इलेक्ट्रिकल है, सिविल है, मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंटेशन और सिस्टम है। तो मुझे लगता है सबसे ज्यादा हम इंटरेस्टेड होते हैं इलेक्ट्रिकल में। इलेक्ट्रिकल में देखिए माइनिंग के लिए भी बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है, टोटल 39 सबसे ज्यादा वैकेंसीज आपको माइनिंग के लिए देखने को मिलेगी। इलेक्ट्रिकल में आप देखेंगे टोटल 11 वैकेंसीज है, सिविल में आप देखेंगे 5 वैकेंसीज है, मैकेनिकल में आप देखेंगे 12 वैकेंसीज है और इंस्ट्रूमेंटेशन में देखेंगे 2 वैकेंसीज है। ऐसे ही आप देखेंगे सिस्टम में ओनली 1 वैकेंसीज है, है ना। यहाँ आप देखेंगे 6 वैकेंसी है, यहाँ 6 है और यहाँ आपके पास 2 है, ठीक है। इसमें कुछ कैटेगरी वाइज भी डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, S T, S C, O B C, E W S और अनरिजर्व। तो अगर आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज देखेंगे तो sir total number of vacancies इन्होंने जो रिलीज किए that is 84। इस 84 में 37 अनरिजर्व है, 8 EWS है, 22 आपके पास ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए, 6 ST के लिए और 11 आपका SC के लिए, ठीक है। चलिए और यहाँ पे आ, बात करते हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ देखिए क्लियरली they have mention, है ना, यहाँ क्लियरली इन्होंने ये मेंशन करके रखा है डिसिप्लिन कैडर वाइज रिजर्वेशन, है ना। ये तो उन लोगों के लिए जो पीडब्ल्यूडी है ना, दिव्यांग कैटेगरी में आते हैं, तो इन्होंने दिया है माइनिंग में कौन कौन से दिव्यांग की कैटेगरी में, तो ये सेक्शंस पीडब्ल्यूडी के <clears throat> लिए यूजफुल है, है ना, ये आपके लिए कोई बहुत ज्यादा काम का नहीं है, है ना। ना अब अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्लियरली मेंशन है, applicant should have qualified the GATE examination and has valid GATE 2022, ठीक है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 22 स्कोर कार्ड एंड या और GATE 2021 स्कोर कार्ड। लेकिन मैं आगे बताऊंगा मेनली 22 स्कोर कार्ड पे ये फोकस है मेनली, और अगर 2022 के इन्हें रिक्वायर्ड नंबर ऑफ कैंडिडेट नहीं मिलते तो ये 21 पे फोकस करेंगे। तो मेनली 2022 पे ही ये फोकस कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास दोनों स्कोर कार्ड है तो आपको दोनों वहां पे पुटअप करना है, लेकिन मेनली ये इससे ही फोकस कर रहे हैं, किससे, GATE 2022 के थ्रू। जब इन्हें नंबर ऑफ कैंडिडेट नहीं मिलेंगे तो 21 पे फोकस करेंगे। आगे इसका डिटेल मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ पे बोला गया score in the same discipline, जो आपकी क्वालिफाइंग डिग्री है वो सेम आपकी डिसिप्लिन पे होना चाहिए, ठीक है, जिसमें आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन, आगे एक पैराग्राफ, फिर पूरा का पूरा एक टेबल बना के हमें दिया गया है कि आपका बीटेक किसमें होना चाहिए और साथ में आपका GATE score card same discipline पे होना चाहिए, ठीक है। ये जो क्वालिफिकेशंस आपकी इंजीनियरिंग डिग्री पे बोला गया 60% मार्क्स। यहाँ एक बहुत अच्छी चीज देखेंगे, और 55% फॉर एसटी और एससी, बाकी सभी के लिए 60%। बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि सर मेरी यूनिवर्सिटी में मेरा फर्स्ट डिवीजन नहीं बना है लेकिन मेरा परसेंटेज 62 है, तो यू आर एलिजिबल। इन्होंने कहीं ये नहीं लिखा है कि आप फर्स्ट डिवीजन है कि नहीं है, इन्होंने बोला परसेंटेज आपका 60% होना चाहिए। सो, मुझे लगता है ऐसे रेयर केस में पूरे इंडिया पे कोई स्टूडेंट होंगे शायद जिनका इंजीनियरिंग में 60% से कम बनता होगा, बहुत रेयर केस में ऐसे बच्चे शायद देखने को मिलते हैं। बहुत सारे बच्चों का फर्स्ट डिवीजन नहीं बनता है लेकिन उनके 62 63% होते हैं, उनकी यूनिवर्सिटी में फर्स्ट डिवीजन 65% पे होता है, ठीक है। तो ये एक बहुत सारे बच्चे बहुत डाउट पूछते थे, सर मेरा 62% है, सर 61% है, 63% है, लेकिन मेरी डिग्री में सेकंड डिवीजन लिखा है, सर मैं क्या करूं, ठीक है। तो डोंट वरी अबाउट दैट, आपके लिए है, ठीक है। चलिए, और अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो क्वालिफिकेशंस आपको क्लियर। नेक्स्ट इसेंशियल क्वालिफिकेशंस आपको यहाँ आपको टेबल देखिए दिया गया है, है ना। जैसे कि माइनिंग, माइनिंग वालों के लिए full time bachelor degree in mining engineering, मतलब बीटेक या बी होना चाहिए, इंजीनियरिंग होनी चाहिए माइनिंग इंजीनियरिंग में। सर्वे के लिए इन्होंने दिया है डिग्री माइनिंग में भी चलेगा, सिविल पे भी चलेगा, या फिर एमटेक आपका जियोमेटिक्स पे होना चाहिए, ठीक है। तो या तो आपका बीटेक माइनिंग पे, बीटेक सिविल पे, या तो आपका एमटेक जियोमेटिक्स पे, ठीक है। तो आप यहाँ सर्वे पे अप्लाई कर सकते हैं। जियोलॉजी में देखेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन बोला गया लेकिन फुल टाइम इन जियोलॉजी, ठीक है। तो आपको यहाँ से जियोलॉजी में अगर आपका पोस्ट ग्रेजुएट है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। देन है ना कॉन्सन्ट्रेटर में आप देखेंगे, ठीक है, full time bachelor degree in ore dressing या इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी, और ये आपकी जो ब्रांच है वो या तो मिनरल इंजीनियरिंग पे होनी चाहिए, या तो मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग पे होनी चाहिए, या मटेरियल साइंस में होनी चाहिए, या केमिकल में होनी चाहिए। तो देखिए केमिकल वाले, मेटलर्जिकल वाले, ये सभी बच्चे, मिनरल इंजीनियरिंग तो शायद मैंने बहुत नहीं, मैंने नहीं सुना है, या, या मेटलर्जी मेरे यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेजेस में है, मटेरियल साइंस मैंने ज़्यादातर एमटेक में ही सुना है, केमिकल इंजीनियरिंग पे मेरे यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेजेस में है, है ना। तो अगर आपका बीटेक इनमें है, है ना, और तो डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ना। ये इन्होंने बीटेक बोला है या पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं बोला है, ठीक है। अब देखिए आपके लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, वैसे सिविल यहाँ भी आप अप्लाई कर सकते थे। Full time bachelor degree in engineering और टेक्नोलॉजी, है ना। देखिए इंजीनियरिंग का मतलब बी जो लोग लिखते हैं और टेक्नोलॉजी का मतलब जो लोग बीटेक लिखते हैं, ठीक है। आपका प्योर इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए।
ठीक है, तो अगर आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो आप इलेक्ट्रिकल में अप्लाई करेंगे। सिविल पे देख सकते हैं full time bachelor degree in civil engineering, तो आप सिविल पे अप्लाई करेंगे। मैकेनिकल वालों के लिए देखें full time bachelor degree in mechanical engineering या फिर माइनिंग मशीनरी, आप इनमें हैं तो आप मैकेनिकल पे अप्लाई कर सकते हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन, ये बहुत सारे बच्चों का कंसर्न होता है कि सर ये आईएन के साथ थोड़ी सी गड़बड़ है, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस हैं, है ना। तो यहाँ अगर देखेंगे full time bachelor degree in engineering या टेक्नोलॉजी प्योर प्लेन इंस्ट्रूमेंटेशन में हो सकता है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन भी अलाउड है यहाँ पे, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन भी अलाउड है, इसका मतलब इंस्ट्रूमेंटेशन भी अलाउड है, और जिनकी बैचलर डिग्री इलेक्ट्रॉनिक्स में वो भी अलाउड है। तो आईएन और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले यहाँ पे अलाउड है, इलेक्ट्रिकल वाले यहाँ अलाउड है, सिविल वाले यहाँ भी अलाउड है, यहाँ भी अलाउड है, मैकेनिकल वाले यहाँ पे अलाउड है, है ना। सिस्टम पे आप देख सकते हैं इन्होंने बोला है बैचलर डिग्री ऑफ टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे होगा और कंप्यूटर साइंस में होगा, ठीक है, या फिर आपका एमबीए होना चाहिए सिस्टम, या फिर आईटी, या फिर आपके पास एमसीए होना चाहिए। बट यहाँ पे आपने देखा सीट बहुत कम था, ठीक है। तो आप आई होप कि अगर इनमें से आपका किसी में भी बीटेक डिग्री है और अगर आपका इनमें जो यहाँ मेंशन है, ठीक है, इन ब्रांचेस में अगर आपका गेट स्कोर कार्ड है 22 या फिर 21, mainly they are targeting 22, 22 नहीं मिलेंगे तो 21 को कंसीडर करेंगे, लेकिन उनका प्राइम फोकस 22 है, तो आप एलिजिबल है। और मुझे लगता है कि अगर आपका अच्छा स्कोर है तो आपके सेलेक्ट होने के चांसेस बहुत है, ठीक है। चलिए, और अगर हम आगे बात करते हैं, ठीक है, तो मुझे लगता है आपको ये क्लियर है। अब आप इन्होंने ये भी लिखा है final year student of the above mention qualifying degree for each cadre discipline whose result are awaited but otherwise eligible fulfilling all eligibility criteria may also apply। तो अगर किसी कारण से मुझे लगता है अभी आपका अक्टूबर है, है ना, आज फर्स्ट अक्टूबर है, तो अक्टूबर पे मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज की तो डिग्री अगर नहीं आई होगी किसी कारण से और आपने एग्जाम दे दिया है, आप फुलफिल करते हैं, यू आर एलिजिबल, है ना, आप एलिजिबल हैं, don't worry. Candidate should not have any backlog paper, है ना, बट आपके बैकलॉग नहीं होने चाहिए, ठीक है। रिजल्ट अवेटेड है तो रिजल्ट आ जाएगा, है ना, थोड़े दिन पे, you are eligible. Age limit, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसर्न होता है बच्चों का। तो ज्यादातर पीएसयू आपको 28 इयर्स मांगा जाता है, है ना, 28 इयर्स फॉर जनरल ईडब्ल्यूएस, है ना। और यहाँ देखेंगे एसटी और एससी के लिए 5 ईयर का रिलैक्सेशन है, मतलब 28 प्लस 5 आपके पास हो जाएगा 33। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 3 ईयर का रिलैक्सेशन होता है। पीडब्ल्यूडी इन और डिफरेंट डिफरेंट के लिए PWD general 10, PWD OBC 13, PWD ST SC। तो पीडब्ल्यूडी के लिए तो आप मान के चलिए कभी भी वो दे सकते हैं, उनके लिए एज ही नहीं। और जो एक्स सर्विसमैन होते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नॉर्म्स होता है, ज्यादातर 5 ईयर्स होता है, अगर वो 5 ईयर्स तक कंटिन्यूअस सर्विस कर लेते हैं तो ठीक है। चलिए, है ना, और अगर हम बात करते हैं यहाँ से, ठीक है, तो आपको एज क्लियर है, ब्रांच क्लियर, सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका गेट स्कोर कार्ड का जो वेटेज होगा 70% होगा और 30% आपका इंटरव्यू होगा, पर्सनल इंटरव्यू, कोई जीडी, ग्रुप टास्क, है ना, ग्रुप डिस्कशन, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और जो सर कितने लोगों को कॉल करेंगे, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, तो वन रेशियो फाइव, तो जितनी भी पोस्ट होगी उससे 5 टाइम्स पर्सनल इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा।
<coughs> ठीक है, और बाकी डिटेल आपको और एक एक, एक वर्ड पढ़ना है तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। और अगर आप यहाँ नेक्स्ट देख सकते हैं कि sir short listing of the candidate personal interview, यहाँ पे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इन्होंने लिखा है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, short listing of the candidate for personal interview for the post of graduate engineer trainee GT will be done in the order of merit, okay, drawn on the basis of valid GATE 2022 score. मतलब आपको 22 स्कोर के थ्रू ही वो मेरिट क्रिएट करेंगे। In cases candidates in required ratio is not available from GATE 2022 score. अगर GATE 2022 स्कोर में आपको जितने रिक्वायर्ड कैंडिडेट है वन रेशियो फाइव उतने नहीं मिलते हैं फॉर एनी डिसिप्लिन या cadre, then candidates equivalent to shortage to be mentioned, okay, ratio will be shortlisted from GATE 2021 score. ठीक है, ओके, फॉर द ईच कैडर। तो बहुत सारे बच्चे ये सोचेंगे कि सर 2021 पे मेरा अच्छा स्कोर हो जाएगा, नहीं हो पाएगा। 2021 का स्कोर जब ही काम आएगा जब 2022 पे लोग उन्हें कम मिलेंगे, कैंडिडेट कम मिलेंगे। अगर आपका 2022 से उन्हें कैंडिडेट मिल जाएंगे, और मुझे लगता है मिल जाएंगे, मतलब गेट इनडायरेक्टली 2021 का स्कोर बहुत ज्यादा काम नहीं आने वाला है, है ना। फिर भी ये जब फॉर्म फिल करते समय अगर आपके पास दोनों है तो आपको दोनों वहां फिल करना है, है ना। वैल्यू दोनों की सेम होगी, दोनों का स्कोर सेम मैटर करेगा, लेकिन 21 यूज जब होगा जब 22 के स्कोर से उन्हें कैंडिडेट नहीं मिलेंगे, और ऐसी सिचुएशन मुझे नहीं लगता है कि शायद आएगी। इंडिया पे इतने लोग तो हैं जो फॉर्म जरूर भरेंगे, है ना, ठीक है, और सब GATE 2022 के थ्रू डेफिनेटली उतने लोग फॉर्म भर देंगे। तो बेसिकली ये जो वैकेंसीज है आप ये मान के चलिए GATE 2022 के थ्रू मेन वैकेंसीज है। क्लियर? तो this was a very very important point. In case two or more candidate same होगा तो क्या करेंगे, है ना, ये सब के बहुत सारे इन्होंने रूल्स लिखे हैं। बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है कि सर अगर दो कैंडिडेट का स्कोर सेम है तो सर वो किसको चूज करेंगे, तो इन्होंने सब लिखा हुआ है ना, आप चाहें तो इसको डिटेल पे पढ़ सकते हैं, है ना। यहाँ लिखा है एप्लीकेंट्स हैव टू अपलोड 22 और 21 स्कोर का, ठीक है ना। और अगर हम यहाँ बात करते हैं, है ना, आप देख सकते हैं equivalent weightage will be given to, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे equivalent weightage will be given to GATE 2022 score and 21 score, लेकिन 21 यूज होगा जब काम आएगा, अदरवाइज काम ही नहीं आएगा, है ना। और बोला GATE score prior to 2021 shall not be considered, ठीक है। तो 20 वाले यहाँ पे नहीं फिल कर पाएंगे। फाइनल मेरिट लिस्ट ये सब आपके बनाएंगे, है ना। Tie breaking principle, tie breaking principle का मतलब है जब दो लोग टाई हो जाएंगे सेम स्कोर पे तो वो किसको कंसीडर करेंगे, है ना। इन्होंने सब यहाँ पे अपना ये डिटेल लिखा हुआ है, है ना। तो टाई वाली कंडीशन की तो हम बात नहीं करते, इन्होंने लिखा हुआ है, है ना। एज, बहुत सारे पैरामीटर्स है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर सभी पैरामीटर में कोई सेम हो जाए, यार ऐसा तो कभी नहीं हो पाएगा ना।
कि उसके टेन के मार्क्स सेम है, ट्वेल्व के मार्क्स सेम है, एज सेम है, डेट ऑफ बर्थ सेम है, ऐसा कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए अब ये जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है आप सभी के लिए कि सर पैकेज क्या होगा, तो पैकेज देख सकते हैं, selected candidate will be placed, pay scale जो है ये फोर्टी थाउजेंड। मैं इनको कंसीडर नहीं करता हूँ, मेरे लिए इंपॉर्टेंट होता है स्टार्टिंग कहाँ से। आप सभी को इसका मतलब बता देता हूँ, ये जो थ्री परसेंट लिखा होता है ये लास्ट, तो अगर आपका प्रमोशन नहीं होता है तो एवरी ईयर थ्री परसेंट इंक्रीमेंट मिलेगा सैलरी में, बेसिक में। डीए तो आपका एवरी सिक्स मंथ में चेंज होता है, लेकिन जो सैलरी आपकी हर साल तीन परसेंट बढ़ेगी तो तीन तीन थ्री परसेंट बढ़ के आप लास्ट यहाँ तक जा सकते हैं, लेकिन आपका प्रमोशन हो जाएगा तो पे स्केल चेंज हो जाएगा, इसलिए कभी भी ये हमारे काम का मैटर नहीं है। हाँ, ये जो थ्री परसेंट है ये सभी के लिए कॉमन है, एवरी ईयर आपकी सैलरी थ्री परसेंट बढ़ेगी, उसे कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो इन्होंने बोला है वन ईयर ट्रेनिंग पीरियड है, और ये जो स्टार्टिंग बेसिक पे है ये आपका फोर्टी थाउजेंड है, irrespective of their previous experience, okay, और लॉस्ट ड्रान पे, ठीक है। वो सबसे कोई मतलब नहीं कि आप पहले कितना सैलरी लेते थे, है ना। uh, और ये there won't be any production of pay, ठीक है। Upon successful completion of training they will be absorbed as a assistant manager. तो आपकी जो पोस्ट होगी वो असिस्टेंट मैनेजर होगी, ई वन ग्रेड पे होगी। ई वन ग्रेड बहुत अच्छा नहीं है बट फिर भी नॉट ए बैड। और यहाँ पे प्रोबेशन पीरियड आपका होगा, उस समय आपकी जो सैलरी होगी सर वो फोर्टी थाउजेंड होगी। तो बेसिक फोर्टी थाउजेंड का ही मिलेगा आपको ट्रेनिंग के बाद भी। प्रोबेशन पीरियड तक, मुझे लगता है प्रोबेशन पीरियड के बाद इमीडिएट आपको ई टू ग्रेड मिल जाएगा और आपका जो बेसिक है वो फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। आगे चले, the training probation tenure shall be extendable. In generally probation period extend हो सकता है बट होता नहीं है कभी भी, है ना। आ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और upon successful completion of probation appointment as assistant manager E one, E one पे ही वो रिक्रूट कर रहे हैं, ठीक है। ट्रेनिंग के बाद वो फोर्टी थाउजेंड का ही पे है, मतलब यहाँ थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा पर एक प्रमोशन लेना पड़ेगा फिफ्टी थाउजेंड पे पहुंचने के लिए। मुझे लगता है थ्री इयर्स में मिल जाएगा, है ना। ये ट्रेनिंग को ही प्रोबेशन पीरियड, ट्रेनिंग के बाद मुझे लगता है वन ईयर का प्रोबेशन होगा, उसके वन ईयर के बाद शायद आपको नेक्स्ट प्रमोशन मिल जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड मिल जाएगा, ठीक है। और ये सब रूल्स ये बदलते रहते हैं, है ना, प्रमोशन पॉलिसीज ये सब चीजें चेंज हो सकती है ना, बट आप फोर्टी थाउजेंड बेसिक लेके चलिए। और इसमें लॉट्स ऑफ और एक्स्ट्रा अलाउंसेस होते हैं, देखिए देख सकते हैं यहाँ। ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड आपको beside the basic pay the selected GET candidate shall be entitled to, आपको डीए मिलेगा, एचआरए मिलेगा, या बैचलर है तो बैचलर रिकमेंडेशन मिलेगा in the unit, perks and allowances मिलते हैं, सीपीएफ मिलेगा, प्रोविडेंट फंड, ग्रेजुएटी मिलेगा और etcetera, and medical benefit for self only as per the company rules, है ना। मोस्ट ऑफ द पीएसयूज क्या करती है, डिपेंडेंट देती है, लेकिन ये आपको सेल्फ दे रही है, लेकिन ये during training period, training period के बाद हो सकता है आपकी पूरी फैमिली के लिए वो आपको मेडिकल दे दे, है ना। और देखिए ट्रेनिंग डिटेल्स इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ट्रेनिंग में क्या क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, है ना, कितने वीक आपके पास क्या होगा, कॉर्पोरेट ट्रेनिंग, माइनिंग यूनिट, ये सभी चीजें इन्होंने लिखी हुई है। इंटरव्यू शेड्यूल आपको ये पूरा यहाँ पे लिखा गया है, है ना, मैंने ऑलरेडी बता दिया है। वन रेशियो फाइव में कॉल आएगा आपको, है ना।
और उसके बाद आपको ये सब मेल के थ्रू, एसएमएस के थ्रू बताया जाएगा, ठीक है। और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ये सब लगेंगे, तो कॉमन सी पैरामीटर्स हैं आपके पास, है ना। और अगर इसके साथ देखें बाकी जो सर्टिफिकेट आपको लगेंगे ये सभी आपको चाहिए, है ना। Medical fitness, basic medical fitness चाहिए, कोई बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, ये सबके पास होता है, है ना। Post of GT is appointment is subject to being a found to be medically fit, है ना। तो ये बेसिक मेडिकल, कोई यहाँ स्पेशल नहीं चाहिए। सबसे लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है कि सर फीस कितनी होगी, तो देखिए इन्होंने लिखा है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, ये तीन लोगों के लिए पाँच सौ रुपए और बाकी सभी के लिए फ्री है, है ना। S T, S C, P W D इन सभी के लिए फ्री है, ठीक है, इन सभी के लिए फ्री है, ठीक है ना। और इन्होंने बोला है यहाँ पे, ठीक है, ये आपका ऑनलाइन पे कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद सर अमेंडमेंट्स या मॉडिफिकेशंस कुछ आपको करना होगा, ठीक है। तो ये इन्होंने डिटेल लिखा हुआ है और how to apply, ठीक है। तो जस्ट इनकी वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, Hindustan copper dot com, Hindustan copper dot com, ठीक है। आप यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। बाकी फोटो कैसे चाहिए इन्होंने सब अपना फॉर्मेट दिया हुआ है, है ना। जेपीजी में चाहिए, आ, ये सब लिखा हुआ है ना। ये सब तो आपको आता ही होगा, ये सब का तो इशू नहीं होगा, है ना। तो जस्ट ये फॉर्म कैसे फिल करना है और कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन इन्होंने लिखे हैं, ठीक है। सिर्फ इंडियन नेशनल अप्लाई कर सकते हैं जिनकी एज 18 साल से ऊपर है। भैया कोई इंजीनियर 18 से कम पे तो इंजीनियरिंग करता ही नहीं है, है ना। और जस्ट कुछ इन्होंने बेसिक अपने पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं, जनरल पॉइंट्स हैं, जिसको मुझे नहीं लगता आपको कोई बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत है, ठीक है। जस्ट कुछ यहाँ पे जनरल पॉइंट्स इन्होंने लिखे हुए, ठीक है, ओके। तो ये आपके पास वैकेंसीज है और मुझे लगता है एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है, है ना। इलेक्ट्रिकल के लिए भी, आईएन के लिए भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए भी है, और आपके पास सिविल के लिए भी है, माइनिंग के लिए भी है, कंप्यूटर वालों के लिए भी है, आईटी वालों के लिए भी, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए, है ना, इतनी ब्रांचेस के लिए आपके पास है, ठीक है। माइनिंग के लिए, सिविल के लिए, फिर से माइनिंग है आपके पास। यहाँ पे आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन जियोलॉजी पे मैंने नहीं देखा है अभी तक की, है ना। और यहाँ पे देख सकते हैं सर मिनरल इंजीनियरिंग पे है, मेटलर्जिकल वालों के लिए भी है, मटेरियल साइंस के लिए, केमिकल वालों के लिए भी है, और इसके साथ साथ इलेक्ट्रिकल के लिए, सिविल के लिए, मैकेनिकल के लिए, फिर से माइनिंग मशीनरी है, लेकिन ये माइनिंग इंजीनियरिंग नहीं है, है ना। यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर माइनिंग मशीनरी, माइनिंग इंजीनियरिंग अलग है, जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे माइनिंग इंजीनियरिंग लिखा हुआ है ना, ये माइनिंग मशीनरी है, दोनों अलग होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास इंस्ट्रूमेंटेशन हो या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकॉम हो या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन हो, और यहाँ कंप्यूटर साइंस या आईटी हो, एमबीए वाले भी स्पेशलाइजेशन सिस्टम या आईटी में या एमसीए वाले भी एलिजिबल है इसके लिए, लेकिन GATE 22 का स्कोर होना चाहिए, क्या होना चाहिए? GATE 22 का स्कोर होना चाहिए, ठीक है। तो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज आप लोगों को मिली है। आप चाहें तो नंबर ऑफ वैकेंसी से एक बार फिर देख सकते हैं, है ना, आपके सामने यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी है, ठीक है। सो मैंने आपको पूरा डिटेल जितना भी पॉसिबल था, डेट याद रखेंगे आप सभी, है ना। स्टार्टिंग डेट आप जो भी एलिजिबल है इसके लिए, आपके पास GATE 22 का स्कोर है, आपकी बीटेक की ब्रांच और आपके पास गेट स्कोर कार्ड अगर यही है तो आप टेंथ अक्टूबर से अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं और thirty first October is the last date. Timing में सर मिड नाइट तक, मतलब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रात को बारह बजे तक आप फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही और डिफरेंट आपके लिए अपडेट्स हम लेके आते रहेंगे। आप ऐसे इंजॉय करते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, Adda247 की टीम के साथ जुड़े रहिए और डेफिनेटली सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, है ना। कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। Okay everyone, thank you, take care, bye bye and जय हिंद।